अरे गुजरात में तो सब परिवर्तन हो गया है।
हाँ, हो गया?
हाँ।
अच्छा, अभी से हो गया?
हाँ, अभी हो गया है।
इधर गुजरात में एक लात मारते हैं तो पुल टूट जाते हैं, बारिश गिरने से रोड टूट जाती है, भैंसा अठड़ाती है तो ट्रेन टूट जाती है। इधर कोई विकास नहीं है।
तो मॉडल का जिक्र वो दूसरे राज्य में भी करते हैं।
वो तो हाँ हाँ, वो तो मैं भी कह रहा हूँ कि मैं हीरा हूँ, वो तो देश देख रहा है कि वो हीरो है या जीरो है।
हम किसान है, I am farmer, मगर किसानों को बर्बाद किया है। हम इस बार इसको बर्बाद करके छोड़ेंगे।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। इस वक्त हम गुजरात के जिला अहमदाबाद में मौजूद हैं और ये धंधुका विधानसभा है। हालांकि चुनाव का ऐलान भी हो चुका है और जहां भी आप जाएंगे तो तमाम पार्टी के नेता नगरी में हलचल मची हुई है कि भैया गुजरात में क्या कुछ होने वाला है। तो धंधुका विधानसभा में फिलहाल इस वक्त मौजूद हैं और यहाँ के लोगों से जानेंगे क्या माहौल फिलहाल दिखाई दे रहा है, इनके हिसाब से क्या मुद्दे पिछले सत्ताईस सौ साल में ग्राउंड पे दिखाई दिया है।
सत्ताईस साल से हम यहाँ प्रजा बहुत दुखी है।
अच्छा, क्यों दुखी है?
ये भाजपा सरकार ने जो बेरोजगारी का मुद्दा है, सब युवा वर्ग हमारे जैसे सब रोजगार बिना घूमते हैं और यहाँ पे क्राइम रेट भी अभी बढ़ रहा है।
वो तो कह रहे थे दो करोड़ साल में रोजगार देंगे, गुजरात को मॉडल बना दिया है।
अरे साहब जी, वो बड़े बड़े फेंकू इंसान से वो यहाँ से जो दो भेजे हैं ना, और डाला मट्ठे, वो एक मोदी और अमित शाह, वो सब बड़ा बड़ा झूठ बोलता है।
अच्छा,
यहाँ कोई गुजरात मॉडल नहीं है। गुजरात मॉडल है तो गुजरात की जनता यहाँ दुखी दुखी ना होती।
अच्छा,
अगर उसने बड़ा अच्छा किया होता तो ये अभी माहौल आप देख रहे हो वो माहौल नहीं होता। अभी सत्ताईस साल के बाद गुजरात में परिवर्तन हो रहा है।
वो अभी तो गौरव यात्रा निकाल रहे हैं।
ओ गौरव यात्रा किसकी ले रहे हैं? ये बेरोजगारी बढ़ रही है उसकी, ये महंगाई की। वाले सब झूठ बोल रहे हैं, सब झूठ बोल रहे हैं, कोई गौरव नहीं है।
गाली नहीं, गाली नहीं है।
गौरव था तो यात्रा की जरूरत नहीं पड़ती। अगर सत्ताईस साल में उसने कुछ भी अच्छा किया होता तो वोट मांगने जाने की जरूरत नहीं।
तो आप इतना नाराज क्यों हैं ये बताइए।
नाराज तो हो गए सरकार। आपने देखा युवा वर्ग सब बेरोजगार है। अभी तेल का डब्बा लेने जाए, अभी तक आ रहा था दो हजार में, अभी आ रहा पैंतीस सौ में।
वो डेढ़ सौ का पार का नारा दे रहे हैं, फिर भी आप कह रहे हैं महंगाई है, फिर भी वो कह रहे हैं डेढ़ सौ पार लाएंगे।
हाँ, अरे सब झूठ बोल रहे हैं। वो फेंकू इंसान है, वो सब लाइन लाइट में रहना चाहते हैं और कुछ नहीं है।
आप बताइए भैया, बिल्कुल टीका वीका लगा के तैयार हैं, क्या सोच रहे हैं गुजरात में?
अब अब बोलो।
अच्छा, आप नहीं बोलेंगे? आप बताइए भैया, क्या सोच रहे हैं इस बार गुजरात में?
अरे गुजरात में तो सब परिवर्तन हो गया है।
हाँ, हो गया?
जो हाँ हाँ, अभी हो गया है।
अच्छा, अभी से हो गया? परिवर्तन यात्रा या गौरव यात्रा?
अरे गौरव यात्रा की मैं बात कर रहा हूँ, जो भाजपा पार्टी ने जो गौरव यात्रा किया था, वो गौरव यात्रा को सब गुजरात में फियास्का हो गया है। कोई लोग इसका समर्थन नहीं देने वाले हैं, सब लोग उसको गाली देते हैं। ये गौरव यात्रा में गाली तो ये लोग सब सत्ताईस बरस वो गुजरात की जनता है, इसको महंगाई और जो सिलेंडर के गैस वो वो जो महिलाएं हैं वो परेशान है, और जो तेल का डिब्बा मिलता है वो परेशान है।
क्यों क्यों?
खेडूत पर अपनी फसल का पूरा दाम उसको नहीं मिलता, और जो छः हज़ार देते हैं मोदी जी, और जो जो प्रचार करते हैं कि हम लोग चार मास हाँ हाँ सम्मान निधि जो हम हाँ हम खेडूत को अरे मिलते हैं क्या, छः हज़ार तो देते हैं, लेकिन जीएसटी स्वरूप के वो ट्रैक्टर ऊपर वो, वो टपक पद्धति है, इसके ऊपर जीएसटी लगाते हैं, बियारण के ऊपर जीएसटी लगाते हैं, और जो दवाइयाँ है उसके दवाई दवाइयाँ ऊपर जीएसटी लगाते हैं।
सम्मान निधि मिलता है,
छः हज़ार दे के खेडूत के खिंचा में से वो साठ हज़ार तो निकाल लेते हैं।
वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भैया पच्चीस साल सत्ताईस सालों सरकार है, अगर सरकार को परिवर्तन हुआ तो यहाँ का विकास रुक जाएगा।
अरे ये सब बात झूठ है। विकास तो उसने सब देश ने देखा है। जो सित्तर बरस के साल में जो कांग्रेस में जो जिस दिन इस देश में से अंग्रेज चले गए वही दिन लोगों को पहनने के लिए कपड़ा नहीं था, खाने के लिए अन्न नहीं था, और वही समय में कांग्रेस की नेतागिरी ने जो बनाया उस देश को रेलवे स्टेशन दिया, बिजली दिया, एरोड्रेम दिया, और जो सित्तर साल में उसने जो बसाया है वो भाजपा का जो विकास कह रहा है ना, वो विकास में सात साल में सब बेच दे बेच दे रहा है। और दो ही है, अमित शाह और नरेंद्र मोदी।
वो तो कह रहे हैं सत्तर साल में कुछ नहीं कर पाए जब ये हमारी सरकार ने किया है।
अरे उसकी सरकार ने किया क्या, उस गुजरात में जो ये सारे डैम है वो सारे डैम कांग्रेस ने बनाए हैं, और जो आ, सभी काम कांग्रेस ने किया। जो ये दवाखाना है वो जो सरकारी निशालिया है इसने इसने सत्ताईस साल में बनाया ही नहीं, और जो नहीं बनाया है यही भी अच्छा है, क्योंकि क्योंकि सुने सुने तो सुने सत्ताईस साल में नहीं बनाया यही भी अच्छा है, क्योंकि जो अब मोरबी का पुल जो उसने दो करोड़ में वो उस लोखंड का सरिया इसको कलर करके उसने बरसों लोगों की जान लिया।
अच्छा, 2014 में हाँ बताइए।
जो उसने तो डैम बनवाया होता ना तो अर्धा पौना जो नहीं भराया होता तो लाखों लोग को मार दिया जाता।
अच्छा ये बताइए, वो इस तरीके से कहते हैं कि भैया सत्ताईस सालों में जो हमने किया है उस पर हमें बहुत गौरव है और वो कोई पार्टी नहीं कर सकती क्योंकि मॉडल का जिक्र वो दूसरे राज्य में भी करते हैं।
वो वो तो हाँ हाँ वो तो मैं भी कह रहा हूँ कि मैं हीरा हूँ, वो जो देश देख रहा है कि वो हीरो है या जीरो है, सबकी आंखों में उसने धोल झोंकी है।
अच्छा अच्छा, कैसे?
अब वो नहीं चलेगा। नहीं नहीं, ये तो इस, इसके पास हिप्नोटिज्म सिस्टम है।
2014 में आप ही लोगों ने प्रधानमंत्री बनाया ना?
प्रधानमंत्री तो बनाया था, इसके साथ हिप्नोटिज्म जैसे लोगों को उसने बातें सुनाई और वो लोगों को छेतरपिंडी कर करके बैठ गया है।
अच्छा, आपको भी हिप्नोटाइज कर दिया ना, आपको भी हिप्नोटाइज कर दिया।
हाँ, हिप्नोटाइज कर दिया, देश को भी कर दिया।
अच्छा
अभी देखो इसके चार चौदह सौ करोड़ का विमान में जाते हैं, इसका कर्म कैसा है जो हमें लोग मार देगा मिसाइल से, रडार से। हमारे राहुल जी तो देश के जनता के बीच चले जाते हैं, वो जो चाहते हैं तो इसका इस, इसने इसने माँ के जान दिया है, उसने दिखरे की भी जान दिया है, तो भी वो चला जाता है वो उसको।
चलिए चलिए, काफी नाराजगी अंदर। आप बताइए, आप क्या देख रहे हैं?
देखो इधर गुजरात में एक लात मारते हैं पाटू लगाते हैं तो पुल टूट जाते हैं, बारिश गिरने से रोड टूट जाती है, भैंसा अठड़ाती है तो ट्रेन टूट जाती है।
हाँ।
इधर कोई विकास नहीं है। मोदी ने सत्यानाश किया है, किसानों को बर्बाद किया है। डीजल महंगा, ट्रैक्टर की हमें खेती महंगी पड़ती है।
किसान है,
हम किसान हैं, I am farmer, मगर किसानों को बर्बाद किया है। हम इस बार इसको बर्बाद करके छोड़ेंगे। जय जवान जय किसान।
आपको बर्बाद कर दिया, कैसे कर दिया?
पूरा सब महंगाई लगाई।
कहते 2022 तक आय दुगनी हो जाए किसानों की।
नहीं नहीं, उसकी उसका सब वो उद्योगपति है ना, उसकी आय दोगुनी हुई है, किसानों की नहीं। किसानों को तो बीच में छोड़ दिया, जो उसने वायदा किया वो निभाया नहीं।
वो वायदा 2014 में तो बहुत सारे किए, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार भाजपा सरकार, और बहुत सारे नारे दिए थे।
उसने नारा दिया, सिर्फ नारा था, कुछ
तो क्या सोच के फिर प्रधानमंत्री बनाए, मुख्यमंत्री?
नहीं। हमने तो सब सबको गुमराह किया, हिंदू मुस्लिम के नाम पे गुमराह किया, मगर इस बार मंदिर मस्जिद नहीं चलेगा, सिर्फ मानवता चलेगी।
चुनाव के वक्त कुछ ऐसी बातें कहते कि भैया फिर से कुछ आने वाला है अकाउंट में, या फिर कुछ ऐसा वादा कर दे तो हो सकता है पब्लिक फिर से
नहीं नहीं, गुजरात की पब्लिक इस झांसे में नहीं आएगी,
नहीं आएगी।
नहीं आएगी।
लेकिन हर चुनाव में तो हर बार तो यही कहते हैं, लेकिन फिर सरकार तो बीजेपी की बनती है।
नहीं, बीजेपी वो मैं हिंदू मुस्लिम से वो बनती है, सिर्फ इस बार नहीं चलेगा।
अच्छा, मतलब समझ गए लोग।
सब समझ गए, छोटे छोटे बच्चे समझ गए, महिलाएं समझ गई। उसकी रेशन कितना महंगा हो गया, चार सौ रुपया का सिलेंडर बोतल गैस का बारह सौ रुपया किया। मोदी साहब को तो बीबी बच्चा है नहीं, हम लोग जैसे मर गए बीबी बच्चे वाले।
चलिए भैया, काफी नाराजगी है लोगों के अंदर। आप भी बता दीजिए भैया क्या सोच रहे हैं। अच्छा, नाम तो बता दीजिए। अच्छा आप बताइए क्या सोच रहे हैं। अच्छा बताइए क्या सोच रहे हैं इस बार, क्या मतलब बीजेपी को लाएंगे या नहीं लाएंगे?
नहीं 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 लाएंगे बस।
क्यों नहीं लाएंगे? मतलब क्या नाराजगी क्या है?
नाराजगी और महंगाई।
महंगाई। अच्छा, महंगाई का मुद्दा है अहम आपके लिए है।
हाँ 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 महंगाई का महंगाई
अगर महंगाई बोल दे कि भैया हम सिलेंडर 300 कर दे रहे हैं, तब वोट देंगे?
नहीं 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 इस सरकार को नहीं, ये सरकार को नहीं अब तो भी नहीं, नहीं नहीं गुलामी कराती है ये सरकार।
तब भी नहीं देंगे हैं? नहीं, अगर 300 का सिलेंडर कर दे तब तो भी नहीं। क्यों? अच्छा, गुलामी कराती है। कैसे गुलामी कराती बताइए जरा।
क्या देखता नहीं तुम लोग।
अच्छा चलिए भैया, लोगों के अंदर काफी नाराजगी है और लगातार अलग अलग विधानसभा से लोगों का मूड मिजाज जानने की कोशिश कर रहे हैं। आगे भी चलते हैं, लगातार चुनाव तो दिखाएंगे कि रैलियों में क्या कुछ माहौल है, नेता नगरी में कैसी गर्मी है। फिलहाल के लिए नमस्कार।